दोस्तों, साउथ अफ्रीका टेस्ट के लिए टीम इंडिया की फुल ऑन तैयारियां चल रही हैं। इंट्रा स्क्वाड मुकाबला भी हुआ, उसमें भी कई नई चीजें हमें देखने को मिली, कई इनफॉर्म प्लेयर्स भी निकल के सामने आए। पर लेकिन एक शख्स है जिसको टीम इंडिया यानी Rohit Sharma इस टेस्ट सीरीज में, या कह सकते हो पहले टेस्ट मुकाबला जो कि सेंचुरियन में होना है सुपर स्पोर्ट पार्क में, एक शख्स को मिस करेंगे Rohit Sharma या कह सकते हो पूरी टीम इंडिया, और वो शख्स हैं mohammed shami. क्योंकि mohammed shami का सेंचुरियन के मैदान में रिकॉर्ड ही इतना खास है, उनको एक तो एक्सपीरियंस है साउथ अफ्रीका की सरजमी पर गेंदबाजी करने का। ऐसा नहीं है कि जसप्रीत बुमराह को एक्सपीरियंस नहीं है, जसप्रीत बुमराह को भी एक्सपीरियंस है, पर लेकिन उनके साथ mohammed shami की तो जोड़ी हुआ करती थी पहले कुछ टेस्ट मुकाबलों में जब जब टीम इंडिया खेली, जैसे 2018 में टेस्ट मुकाबले की बात करो, 2021 टेस्ट सीरीज की बात करो जो भारत ने साउथ अफ्रीका में जाकर खेली थी। पर लेकिन अगर आप इस स्क्वाड में गेंदबाजों की बात करें जो टीम इंडिया के पास है, तो जसप्रीत बुमराह है, मोहम्मद सिराज है, प्रसिद्ध कृष्णा है, मुकेश कुमार है। पर लेकिन जो शूज फिल करने होंगे वो किस गेंदबाज को करने होंगे ये कहीं ना कहीं पता लग जाएगा जब प्लेइंग 11 अनाउंस होगी। पर लेकिन अगर आप देखें तो मुकेश कुमार और प्रसिद्ध कृष्णा में से ही चूज करना पड़ेगा टीम इंडिया की मैनेजमेंट को और Rohit Sharma को। मोस्ट प्रोबेबली प्रसिद्ध कृष्णा ही होंगे क्योंकि बहुत सूटेबल है वो सेंचुरियन जैसी पिच पर गेंदबाजी करने के लिए, और उनके जो स्टाइल है गेंदबाजी करने का यानी प्रसिद्ध कृष्णा का, वो बिल्कुल वैसा है जैसे सेंचुरियन में काम आ सकता है। पर लेकिन mohammed shami को क्यों मिस करेगी टीम इंडिया या Rohit Sharma, उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो सेंचुरियन के मैदान पर सबसे ज्यादा विकेटें किसी भारतीय गेंदबाज ने ली हैं, वो हैं mohammed shami, जिन्होंने तेरह विकेटें ली हैं दो टेस्ट मैच की चार पारियों में। एक और आंकड़ा जो है mohammed shami के जो पक्ष में जाता है वो ये है कि बेस्ट बॉलिंग फिगर्स इनिंग्स के हिसाब से अगर हम बात करें तो mohammed shami के पक्ष में जाती हैं बहुत अच्छे तरीके से। सोलह ओवर में चवालीस रन देकर mohammed shami ने पांच विकेटें चटकी। और अगर आप बेस्ट बॉलिंग फिगर्स की बात करें पूरे टेस्ट मैच को मिलाकर, पूरे टेस्ट मैच में, तो वो हैं तैंतीस ओवर में एक सौ सात रन और आठ विकेटें। तो इसी वजह से मुझे लगता है mohammed shami को टीम इंडिया मिस करेगी सेंचुरियन टेस्ट मैच में। अनफॉर्चुनेटली mohammed shami जो है रूल्ड आउट है, उनकी एंकल इंजरी टाइम पर रिकवर नहीं कर पाई और ये कहीं ना कहीं एक तरीके से टीम इंडिया के लिए सेटबैक भी हो सकता है, क्योंकि प्रसिद्ध कृष्णा को साउथ अफ्रीका की सरजमी पर जाकर अगर रिप्लेसमेंट अनाउंस किए जाते हैं mohammed shami की प्लेइंग इलेवन में अगर रिप्लेस करते हैं, तो कहीं ना कहीं प्रसिद्ध कृष्णा को एक्सपीरियंस नहीं है साउथ अफ्रीका की सरजमी पर खेलने का, है तो वैसे मोहम्मद सिराज को भी नहीं, पर लेकिन वो लंबे वक्त से टीम इंडिया के लिए गेंदबाजी कर रहे हैं टेस्ट में। अगर आप बात करो ओडीआईज में, टी ट्वेंटीज़ में, तो इतना फर्क नहीं पड़ेगा। पर लेकिन mohammed shami का रोल जो है एक्सपीरियंस के हिसाब से भी और काफ़ी चीज़ों के हिसाब से भी, गेंद को सीम कराना हो, हिट the deck bowling करनी हो जैसे सेंचुरियन में ज़रूरी होती है, और बाकी चीज़ों के हिसाब से भी और mohammed shami का रोल टीम इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता अगर वो बॉलिंग लाइनअप में होते। पर लेकिन आपकी क्या राय है दोस्तों, क्या सच में टीम इंडिया सेंचुरियन में mohammed shami को मिस करेगी? उनकी जो वो सर्विसेज थी, जिस हिसाब से वो गेंदबाजी करते थे, या बहुत कुछ चीज़ों को मिस करेगी, कमेंट सेक्शन में बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।